Hello everyone, I am Shruti Gupta. Last video में हमने functions देखा था, functions कैसे declare करते हैं, उसको use कैसे करते हैं, call कैसे करते हैं. आज हम देखने वाले हैं recursive function, inline function and function overloading की ये चीजें क्या हैं? तो सबसे पहले बात करते हैं recursive function की. recursive function क्या होता है? ये ऐसे function होते हैं जो अपने आपको call करते हैं. normally हमने देखा था, कि एक function को दूसरे function में call किया जाता है, लेकिन recursive function, self-calling functions होते हैं, जो अपने आपको call करते जाते हैं. और कोई ना कोई ऐसी condition दी जाती है, ताकि ये call stop हो सके. तो ये काफी efficient होता है, कम line of code में हम इस तरह के functions लिख सकते हैं, लेकिन अगर उसे ढंग से break नहीं किया जाए recursion को, तो कहीं न कहीं ये problem create करती है, और infinite look में function चला जाता है. जैसे यहाँ देखें, तो recursive function कैसे use हो रहा है? suppose एक function है recurs function और main function में हम उसको call कर रहे हैं. और आप यहाँ देख सकते हैं कि recurs function अपने आपको ही call कर रहा है, लेकिन यहाँ कोई condition दी जाती है, ताकि ये कभी न कभी ये recursion stop हो सके. तो यह function अपने आपको ही call करता है, तो practically एक प्रोग्राम के थ्रू देखते हैं कि recursion कैसे possible होता है. यहाँ मैंने एक recursive function बनाया है fact function जो अपने आपको call करके factorial calculate कर रहा है. तो simple यह fact function है जिसमें हम int value pass कर रहे हैं as an argument and return value base की integer है. factorial calculate करके value return करेगा integer type में. और main में एक number हम input करा रहे हैं x में और x के value का हम factorial निकालना चाहते हैं. तो यहाँ y equal to fact x मैंने function को call कर लिया. अब function में चले तो function को आप समझें क्या हो रहा है यहाँ. x की value कहाँ copy हो गई? n में. यानि x में अगर मैंने 3 pass किया तो n की value क्या हो गई? 3. अब इस function के अंदर का एक condition दी है. अगर n equal to equal to 1 हो. अगर मैंने 3 pass किया तो यह condition false होगी और हम कहाँ चले आएंगे? else part में. else part में हम क्या कर रहे हैं? n into fact n minus 1. यहाँ आप देख सकते हैं कि यह function अपने आपको call कर रहा है. यह अपने आपको call कर रहा है. लेकिन number की value धीरे-धीरे decrease होती जा रही है. n minus 1. यानि अगले बार जब यह function call होगा, तो n की value क्या होगी? 2 होगी. फिर जब 2 से यह end look में enter करेगा, तो n minus 1, यानि 2 minus 1, n की value 1 होगी. और अगर n की value 1 होगी, तो यह return क्या करेगा? 1. यानि 3 का factorial हम calculate करने हैं, तो 3 into 2 into 1. इस तरीके से यह internally अपने आपको call करता जाएगा. और finally, एक condition ऐसी होनी चाहिए, कि जब यह recursion break हो जाए. तो if condition वही काम कर रहा है, तो 1 return करेगा, और यही value अगले m में multiply हो जाएगी. अब इस function को हम run करके देखते हैं. तो यहाँ कोई number में डाल रही हो 5, तो आप देख सकते हैं, 5 का factorial 120, जो पिलकुल सही है. दूसरा कोई number डालने, suppose 1 डाल दूमें. तो देख सकते हैं, इसका factorial 1 ही आ रहा है. इसी तरीके से अगर 3 डालें, तो इसका factorial 6 आ रहा है. यानि perfectly काम कर रहा है हमारा यह function. factorial function में हमने देखा कि हमने कोई number पास किया, लेकिन वो अपने आपको call कर रहा था, और number की value उससे 1 कम हो जा रही थी. फिर factorial की value 4 हो रही थी, यह 4 into अगले number को हम पास कर रहे थे, यानि n-1 होता जा रहा था. इस तरीके से finally जब factorial की value 1 थी, यानि number में 1 पास हो रहा था, तो वह factorial 1 रिटर्न कर रहा था, जो इन में आपस में एक तूसरे से multiply होता जा रहा था, और finally हमारा factorial calculate हो जा रहा था. अब बात करें inline function की, C++ में एक बहुत important concept है inline function का, ताकि जब हम function call करते हैं, तो control को एक जगह से दूसरे जगह jump करना पड़ता है, यानि caller function से वह calling function में जाता है, और वापस calling function के statements को execute करने के बाद, वो caller function में आता है. तो इस तरीके से execution में थोड़ा सा extra time लगता है, क्योंकि control एक जगह से दूसरी जगह shift होता है, वापस वहां आता है, तो इसको दूर करने के लिए, एक inline function का concept इंट्रोड्यूस किया गया है, जहां function call, function code से replace हो जाता है, लेकिन inline function वैसे ही जगहों पर implement किया जाता है, या use किया जाता है, जहां function की coding बहुत कम हो. तो internally compiler क्या करता है, compile time पर inline function के code को function call की जगह, वो attach कर देता है, यह हमें तिखाई नहीं देगा, लेकिन internally compiler compile करते समय या process execute करता है, तो inline function बनाते कैसे हैं, inline एक keyword है C++ में, और inline function जब हम बनाते हैं, तो inline keyword का use किया जाता है, function के return type के पहले, normally हम लोग function लिखते समय क्या करते थे, return type, function name और argument, लेकिन inline keyword उसके पहले भी attach किया जाता है, अगर हम किसी function को inline बनाना चाहते हैं, बाकि function की coding normal ही रहती है, लेकिन यह ध्यान रखना है कि अगर हम inline function बनाते हैं, तो compiler ज़रूरी नहीं है कि वह inline उसको बनाए ही, क्योंकि अगर हम inline function में loop का use कर रहे हैं, कोई भी loop लगा रहे हैं, तो वह function inline function नहीं बनता है, अगर उस function में किसी static variable का use करते हैं, तब भी वह inline नहीं बनता है, अगर function recursive है, तब भी वह inline function नहीं बनेगा, इसके अलावा function का return type wide के अलावा कुछ भी हो और उसके अंदर कोई return statement हो तब भी वह function inline function नहीं बनेगा और साथ ही switch या go to का भी use हम inline function के अंदर नहीं कर सकते हैं तो यह कुछ restrictions हैं जो inline function पर implement किये जाते हैं अगर inline function में हम इंचीजों को use कर रहे हैं तो compiler उसको as an inline function consider नहीं करेगा तो ऐसे क्या reason हैं कि हम inline function को use करते हैं इतने restrictions के पाद इसका advantage क्या है पहला यह है कि function call से हम पच जाते हैं क्योंकि function call करते समय control को एक location से दूसरी location पर jump करना पड़ता है function के definition तक जाना पड़ता है तो इससे पच जाते हैं हम और execution time थोड़ा save होता है साथ ही साथ function के return statement पर भी हमारा control jump करता है calling function से caller function पर तो यह भी time save होता है यानि एक जगह से दूसरे जगह control को jump नहीं करना पड़ता है और जिससे execution time कही न कहीं थोड़ा save होता है इसके अलावा code का optimization होता है यानि code का optimization क्यों हो रहा है क्योंकि control को एक जगह से दूसरी जगह jump नहीं करना पड़ रहा है और वह code उसको वहीं मिल जा रहा है इसलिए code का optimization होता है लेकिन inline function useful है जब यह small होता है यानि ऐसे function को ही inline function हमें बनाना चाहिए जिसके coding कम line की हो लेकिन इसके साथ ही साथ कुछ disadvantage भी है inline function के अब disadvantage क्या है कि inline function में function call function code से replace हो जाता है यानि जहां हम function को call करते हैं वहाँ inline function की coding attach हो जाती है जिसके कारण inline function में जो भी variables create किये गए हैं ये variables CPU register में create होते हैं और अगर variables जादा हैं तो हमें जादा number of registers की जरूरत होगी और CPU के registers को हम block कर देंगे invariable से इसके अलावा अगर बार बार inline function को call किया जा रहा है तो same line of code बार बार हमारे program में attach होते जाएंगे और जिसके कारण binary executable file का size बढ़ा हो जाएगा function हम इसलिए बना रहे थे कि उस code को reuse किया जा सके कि जब भी जरूरत हो उस code को हम call कर ले और program की size हमारी कम हो लेकिन यहाँ वही हमारे लिए disadvantage साबित हो रही है कि अगर उन्ही code को हम बार बार replace कर रहे हैं function call से inline function के कारण compile time भी increase हो जाता है क्यूं क्यूंकि हर जगा function call को inline function के code से replace करना पड़ता है तो यह सारे disadvantage है inline function के फिर भी अगर छोटे code हैं तो बहुत जादा lines वहाँ attach नहीं होगी और उनको easily हम inline function बना सकते हैं और code का execution past कर सकते हैं अगला हमारा topic है function overloading function overloading क्या होता है C++ के concept में या ups के concept में हमने एक feature देखा था polymorphism यानि representing more than one form तो वहाँ मैंने बताया था कि polymorphism को दो थरीके से implement करते हैं function overloading and operator overloading तो function overloading है क्या कि same name के function को हम कई अलग-अलग parameters से create कर सकते हैं यानि एक ही program में हम same name का function बना सकते हैं लेकिन उसके number of arguments and types of arguments अलग-अलग होने चाहिए जैसे यहाँ देखें तो यहाँ हम some function बना रहे हैं जिसमें दो integer type की value pass कर रहे हैं और यह integer type की value return कर रहा है यह भी some function है लेकिन इसमें तीन integer argument pass किये जा रहे हैं some function यह भी है लेकिन यह float type की value pass कर रहा है दो argument integer वाले में भी हैं दो इसमें भी हैं लेकिन दोनों का data type अलग है इसी तरीके से some function है जिसमें double type की value को pass किया जा रहा है तो एक ही program में हम अलग-अलग functions बना सकते हैं जिन functions का name same हो लेकिन number of parameters and types of parameters इनके अलग-अलग होने चाहिए तब ही हम function overloading कर सकते हैं तो एक program देखते हैं function overloading का ताकि यह concept बिलकुल clear हो जाए यहाँ एक function overloading का program बनाया है जिसमें देख सकते हैं area function तो functions हैं area नाम के ही लेकिन एक area में मैं circle का area calculate करना चाह रही हूँ तो वहाँ हमें सिर्फ radius की जरुरत है तो यहाँ एक argument pass कर रही हूँ float type का यानि इसमें float type की value pass करेंगे जो radius होगा और यह function circle का area calculate करेगा इसी तरीके से एक और area function बनाया है जिसमें दो integer argument pass करेंगे यहाँ मैं rectangle का area calculate करना चाह रही हूँ इसलिए दो value pass करना कर रही हूँ इसी तरीके से आप चाहें तो एक और area function define कर सकते हैं triangle के area calculate करने के लिए और उसमें तीन argument pass कर सकते हैं हमेंने दो function लिया है same name का लेकिन देख सकते हैं number and type of argument अलग-अलग हैं और main function में radius enter करा रही हूँ जो float type का है और float type की value यह function return करेगा तो area function को pass कर रही हूँ और इसमें float type की value को pass कर रही हूँ तो यह किस area को calculate करेगा first वाले को क्योंकि इसके अंदर single argument pass हो रहा है और यह float type की value को pass कर रहा है तो यह किसका area calculate करेगा circle का इसी तरीके से दो argument enter करवा रहे हैं हम l and b और दो argument area के अंदर pass कर रहे हैं तो यह second वाले function को call करेगा जहां दो integer parameter pass करना था और वो rectangle का area calculate करेगा अब यहां function definition में देखे तो दोनो function के लिए definition लिखी है पहला area है यह जो rectangle का area calculate कर रहा है दो integer value pass हो रही है और उनको आपस में multiply करके l into b करके value return हो रही है और यह function है जो circle का area calculate कर रहा है तो pi r square formula लगा के यह calculation करके circle का area return कर रहा है इसको हम compile करके देखें run करें तो पहला हम radius pass करें suppose 3.2 तो यह circle का area calculate कर रहा है यानि first वाले function को हमारे call कर रहा है और दूसरा है rectangle का area calculate करेगा तो 6 into 4, 24 तो इस तरीके से एक ही program में एक ही नाम के एक से ज़्यादा function बनाए जा सकते हैं लेकिन number of argument, types of argument अलग होने चाहिए और यह concept कहलाता है function overloading तो आज के वीडियो में अगर आपको यह तीनों concept recursive function, inline function and function overloading समझ में आया तो वीडियो को like, share and subscribe करें साथ ही अपने notification बटन को hon करें Thank you and have a nice day झाल